हेलो नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप? मैं उम्मीद करता हूं कि आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे। दोस्तों आज मैं आपके लिए मध्य प्रदेश में हो रही शिक्षक भर्ती वर्ग 2 के लिए वीडियो लेके आया हूं, जिसमें हम आपसे डिस्कस करेंगे मनोविज्ञान और उनकी मनोवैज्ञानिक और उनके सिद्धांत। ठीक है दोस्तों, ये वीडियो हमारा मध्य प्रदेश शिक्षक भर्ती वर्ग 2 में भी काम आएगा और Ctet की परीक्षा में भी काम आएगा। तो आप सभी लोग वीडियो पूरा देखिए, वीडियो बहुत ही शानदार है आपके लिए। तो मैं उम्मीद करता हूं दोस्तों, अगर आप लोग हमारे चैनल पर पहली बार वीडियो देख रहे हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें। सब्सक्राइब करने के बाद दोस्तों घंटी दबा दें, जिससे कि हम जो भी लेटेस्ट वीडियो बनाएंगे उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगा। ठीक है, अब ले चलेंगे हम आपको वीडियो के ऊपर कि वीडियो में क्या है खास आपके लिए। दोस्तों सब्सक्राइब जरूर कर लें चैनल को, हम आपसे ऐसे ही एजुकेशन मटेरियल आपको प्रोवाइड कराते रहेंगे। ठीक है, तो सबसे पहली थ्योरी है अपने पास दोस्तों आज के सिद्धांत। पहला, आधुनिक शिक्षा का संबंध व्यक्ति और समाज दोनों के कल्याण से है, फ्रेंडसन ने कहा है ऐसा। अपने व्यापक अर्थ में शिक्षा में वे सब प्रभाव सम्मिलित रहते हैं जो व्यक्ति पर उसके जन्म से लेकर मृत्यु तक पड़ते हैं। किसने कहा है? डम्बल ने कहा है। थ्योरी नंबर 3, शिक्षा व्यक्तियों की व्यक्तियों द्वारा और व्यक्तियों के लिए की जाने वाली प्रक्रिया है। यह सामाजिक प्रक्रिया है और इसको समाज के संपूर्ण स्वरूप और कार्यों से पृथक नहीं किया जा सकता। किसने कहा है? यूलिच ने कहा है। शिक्षा व्यक्ति की उन सभी योग्यताओं का विकास है जिनके द्वारा अपने वातावरण पर नियंत्रण करने की क्षमता करता है, क्षमता प्राप्त करता है तथा अपनी संभावनाओं को पूर्ण करता है। जॉन ड्यूब ने कहा है ऐसा। मनोविज्ञान व्यवहार का निश्चित विज्ञान है। किसने कहा है? वाटसन। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, मनोविज्ञान व्यवहार का निश्चित विज्ञान है, इसका करेक्ट आंसर होगा वाटसन। थ्योरी नंबर 6, मनोविज्ञान वातावरण के संबंध में व्यक्ति की क्रियाओं का वैज्ञानिक अध्ययन है। किसने कहा है? वुडवर्थ ने। दोस्तों नोट कर लें, एग्जाम में काफ़ी बार रिपीट होती है। पॉइंट नंबर 6, मनोविज्ञान वातावरण के संबंध में व्यक्ति की क्रियाओं का वैज्ञानिक अध्ययन है, वुडवर्थ ने कहा है ऐसा। थ्योरी नंबर 7, मनोविज्ञान जीवन की सभी प्रकार की परिस्थितियों में प्राणी की प्रक्रियाओं का अध्ययन करता है। प्रक्रियाओं अथवा व्यवहारों का तात्पर्य है प्राणी की सब प्रकार की गतिविधियां, समायोजनाएं, क्रियाएं एवं अभिव्यक्तियां। किसने कहा है? स्किनर ने। दोस्तों इसका करेक्ट आंसर होगा स्किनर। थ्योरी नंबर 8, सबसे पहले मनोविज्ञान ने अपनी आत्मा का त्याग। फिर देखिए दोस्तों थ्योरी नंबर 8 काफ़ी इंपॉर्टेंट लग रही है, आप लोग अच्छे से पढ़ें।
सबसे पहले मनोविज्ञान ने अपनी आत्मा का त्याग किया, फिर उसने अपने मन या मस्तिष्क का त्याग किया, उसके बाद उसने चेतना का त्याग किया, अब वह व्यवहार की विधि को स्वीकार करता है। किसने कहा है? वुडवर्थ ने कहा है ऐसा। मनोविज्ञान मानव प्रकृति का अध्ययन है। किसका कथन है? बोरिंग, लैंगफील्ड व बेल्ट के अनुसार। ठीक है, थ्योरी नंबर टेन, मनोविज्ञान व्यवहार और अनुभव का विज्ञान है। किसने कहा है? स्किनर ने। देखिए दोस्तों, यहाँ पर बात चल रही है मनोविज्ञान व्यवहार और अनुभव का विज्ञान है स्किनर। और आपने पाँच नंबर पे दोस्तों पढ़ा था मनोविज्ञान व्यवहार का निश्चित विज्ञान है, ये वाटसन ने कहा था। थ्योरी नंबर ग्यारह, सिद्धांत सॉरी, आधुनिक मनोविज्ञान का संबंध व्यवहार की वैज्ञानिक खोज से है। किसने कहा है? मन ने कहा है ऐसा। नेक्स्ट, सामान्य रूप से अभिवृद्धि शब्द का प्रयोग शरीर और उसके अंगों के भार और आकार में वृद्धि के लिए किया जाता है। नोट कर लें दोस्तों, सामान्य रूप से अभिवृद्धि शब्द का प्रयोग शरीर और उसके अंगों के भार और आकार में वृद्धि के लिए किया जाता है। ठीक है, सिद्धांत नंबर बारह है दोस्तों, स्क्रीन पर आप लोग अच्छे से वीडियो देखें दोस्तों। अगर आपको कहीं समझ में नहीं आता है तो प्लीज़ कमेंट्स कर दो, नोट जरूर करें आप। मनोविज्ञान का सबसे संतोषजनक परिभाषा मानव व्यवहार के विज्ञान के रूप में की जा सकती है, पिल्सबरी ने कहा है ऐसा। मनोविज्ञान की सबसे संतोषजनक परिभाषा मानव व्यवहार के विज्ञान के रूप में की जा सकती है, पिल्सबरी ने कहा है ऐसा। थ्योरी नंबर थर्टीन, मनोविज्ञान मानव व्यवहार और मानव संबंधों का अध्ययन है। किसने कहा है? क्रो बा क्रो ने कहा है। मनोविज्ञान मानव व्यवहार और मानव संबंधों का अध्ययन है। थ्योरी नंबर फोर्टीन है दोस्तों, स्क्रीन पर आप लोग देखें यहाँ पर। मनोविज्ञान की सर्वोत्तम परिभाषा चेतना के वर्णन और व्याख्या के रूप में की जा सकती है। मनोविज्ञान की सर्वोत्तम परिभाषा चेतना के वर्णन और व्याख्या के रूप में की जा सकती है। किसने कहा है? इसका करेक्ट आंसर होगा जेम्स। सिद्धांत नंबर फिफ्टीन, मनोविज्ञान के सिद्धांतों तथा उपलब्धियों का शिक्षा के क्षेत्र में प्रयोग ही शिक्षा मनोविज्ञान है। किसने कहा है? कॉल सोनिक ने कहा है। शैक्षणिक पर्यावरण में किसी विद्यार्थी अथवा व्यक्ति के बाहर के अध्ययन को ही शिक्षा मनोविज्ञान कहते हैं, एच आर भाटिया ने कहा है ऐसा।
थ्योरी नंबर सेवन सेवनटीन, शिक्षा वह विज्ञान है जिसके द्वारा व्यक्ति के व्यवहार में परिवर्तन किया जा सकता है। किसने कहा है? ब्राउन। दोस्तों नोट कर लें, एग्जाम में आ सकता है। शिक्षा वह प्रक्रिया है जिसके द्वारा व्यक्ति के व्यवहार में परिवर्तन किया जाता है। आंसर होगा ब्राउन। एटीन, मनोविज्ञान मानव व्यवहार का विज्ञान है। किसने कहा है? पिल्सबरी ने कहा है ऐसा। थ्री नंबर नाइनटीन, शिक्षा जो कुछ करती है वह जिस प्रकार वह किया जाता है उसके लिए उसे मनोवैज्ञानिक खोजों पर निर्भर होना पड़ता है। किसने कहा है? बी एन झा ने कहा है ऐसा। बी एन झा नोट जरूर कर लें। Theory number nineteen. ट्वेंटी, शिक्षा मनोविज्ञान उन खोजों का शैक्षिक परिस्थितियों में प्रयोग करता है जो कि विशेषतया मानव प्राणियों के अनुभव और व्यवहार संबंधित है। स्किनर ने कहा है ऐसा, स्किनर। ट्वेंटी वन, शिक्षा मनोविज्ञान व्यक्ति के जन्म से वृद्धावस्था तक सीखने का अनुभव का वर्णन और व्याख्या करता है। क्रो एंड क्रो ने कहा है ऐसा। ट्वेंटी टू, शिक्षा मनोविज्ञान मुख्य रूप से शिक्षा से सामाजिक प्रक्रिया से परिवर्तित या निर्देशित होने वाले मानव व्यवहार के अध्ययन से संबंधित है। नॉल व अन्य ने कहा है ऐसा। सिद्धांत नंबर ट्वेंटी थ्री भी देखेंगे अपन, इसके पहले दोस्तों नोट जरूर कर लें। बीसवीं शताब्दी को बालक की शताब्दी किसने कहा है? क्रो बा क्रो ने। बीसवीं शताब्दी को बालक की शताब्दी कहा है क्रो बा क्रो ने। ठीक है, नेक्स्ट, बाल्यावस्था वह समय है जब व्यक्ति के आधारभूत दृष्टिकोणों, मूल्यों और आदर्शों का बहुत सीमा तक निर्माण होता है। किसने कहा है ऐसा दोस्तों? किसने कहा है ऐसा, आप लोग बताएं मुझे। ब्लेयर, जॉन्स बा सिम्पसन ने। ट्वेंटी थ्री, शिक्षा मनोविज्ञान वैज्ञानिक विधि से प्राप्त किए जाने वाले मानव प्रतिक्रियाओं के उन सिद्धांतों के प्रयोग को प्रस्तुत करता है जो शिक्षण और अधिगम को प्रभावित करते हैं। किसने कहा है ऐसा? एलिस क्रो ने कहा है। ट्वेंटी फोर, शिक्षा मनोविज्ञान का मुख्य संबंध सीखने से है। यह मनोविज्ञान का वह अंग है जो शिक्षा के मनोवैज्ञानिक पहलुओं की वैज्ञानिक खोज से विशेष रूप से संबंधित है। किसने कहा है? सोरे बा टेलफोर्ड। ट्वेंटी फाइव, शिक्षा मनोविज्ञान अपनी खोज के प्रमुख उपकरणों के रूप में विधियों का प्रयोग करता है। किसने कहा है? सौरे एवं टिलफोर्ड ने। दोस्तों टिलफोर्ड की परिभाषाएं दो हैं, कंटिन्यू आप नोट जरूर कर लें, 24 और 25 को दोस्तों नोट जरूर कर लें। रिपीट होते हैं क्वेश्चन दोस्तों, इसलिए मैं आपके सामने रख रहा हूँ। 26 शिक्षा मनोविज्ञान को व्यवहारिक विज्ञान माना जा सकता है क्योंकि यह मानव व्यवहार के संबंध में वैज्ञानिक विधि से निश्चित किए गए सिद्धांतों तथा तथ्यों के अनुसार सीखने की व्याख्या करने का प्रयास करता है। किसने कहा है? क्रो एवं क्रो ने। 27 शिक्षा मनोविज्ञान का उद्देश्य है, शिक्षा मनोविज्ञान के उद्देश्य है व्यवहार का ज्ञान, भविष्यवाणी और नियंत्रण। किसने कहा है? गैरिसन तथा अन्य। अगर एग्जाम में आता है तो आप तो गैरिसन टिक कर सकते हैं। 28 शिक्षा मनोविज्ञान का उद्देश्य मनोविज्ञान के सिद्धांतों को उत्तम शिक्षण और उत्तम अधिगम सीखना के हितों में प्रयोग करना है। कुप्पुस्वामी। दोस्तों 28 नोट जरूर कर लें, एग्जाम में काफ़ी बार आता है। शिक्षा मनोविज्ञान का उद्देश्य मनोविज्ञान के सिद्धांतों को उत्तम शिक्षण और उत्तम अधिगम यानी सीखना के हितों में प्रयोग करता है। किसने कहा है? कुप्पुस्वामी ने। 29 शिक्षा मनोविज्ञान का उद्देश्य शिक्षक को उन समस्याओं का समाधान करने में सहायता देना है जिनका संबंध प्रेरणा, मूल्यांकन, कक्षा प्रबंध, शिक्षण विधियों, छात्रों की व्यक्तिगत भिन्नताओं, उनके मानसिक स्वास्थ्य, उनके चरित्र निर्माण से होता है। किसने कहा है? कॉल सैनिक ने। थ्योरी नंबर थर्टीन काफ़ी इंपॉर्टेंट है दोस्तों, एग्जाम में काफ़ी बार रिपीट होती है। वंशानुक्रम व्यक्ति की जन्मजात विशेषताओं का पूर्ण योग है। किसने कहा है? इसका करेक्ट आंसर होगा दोस्तों बी एन झा। दोस्तों आप लोग नोट जरूर करते रहें क्योंकि मैं चाहता हूं कि जो भी हमारे स्टूडेंट हैं हमारा वीडियो देखते हैं तो प्लीज़ आप लोग नोट जरूर करें क्योंकि एग्जाम में क्वेश्चन यहीं से बनेगा। पॉइंट नंबर थर्टी वन है दोस्तों स्क्रीन पर। वंशानुक्रम में वे सभी बातें आ जाती हैं जो जीवन का आरंभ करते समय, जन्म के समय नहीं वरन गर्मा गर्भाधान के समय जन्म से लगभग नौ माह पूर्व व्यक्ति में उपस्थित थी। ठीक है, वुडवर्थ ने कहा है दोस्तों। थर्टी वन जो सिद्धांत है बहुत इंपॉर्टेंट है दोस्तों, नोट कर लें। वंशानुक्रम में वे सभी बातें आ जाती हैं जो जीवन का आरंभ करते समय, जन्म के समय नहीं वरन गर्भाधान के समय से लेके दोस्तों वो सभी व्यक्ति में जो उपस्थित होते हैं लक्षण वो सभी आ जाते हैं वंशानुक्रम, ठीक है। तो दोस्तों वंशानुक्रम की थोड़ी अच्छे से नोट कर लें। वुडवर्थ ने कहा है ऐसा, वंशानुक्रम में जीवन का आरंभ कर आरंभ करते समय जन्म के समय नहीं वरन गर्भाधान के समय से लेके नौ वर्ष नौ माह पूर्व व्यक्ति में उपस्थित थी, ठीक है। क्वेश्चन पॉइंट थ्योरी नंबर थर्टी वन दोस्तों अच्छे से नोट कर लें, अच्छे से पढ़ें, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। वुडवर्थ ने कहा है वंशानुक्रम में वे बातें सम्मिलित नहीं होती हैं जन्म से होती हैं, परंतु बट बट जो गर्भाधान से लेके नौ माह पूर्व तक की वो भी सम्मिलित की जाती हैं। वुडवर्थ ने कहा है ऐसा। थर्टी टू, एक व्यक्ति के वंशानुक्रम में वे सब शारीरिक बनावटें, शारीरिक विशेषताएं, क्रियाएं या क्षमताएं सम्मिलित रहती हैं जिनको वह अपने माता-पिता, अन्य पूर्वजों या प्रजाति से प्राप्त करता है। किसने कहा है? डगलस एवं हॉलैंड ने कहा है ऐसा। थर्टी थ्री, वंशानुक्रम माता-पिता से संतान को प्राप्त करने वाले गुणों का नाम है। रूथ बेनेडिक्ट ने कहा है ऐसा। थर्टी थ्री नोट कर लें, वंशानुक्रम माता-पिता से संतान को प्राप्त करने वाले गुणों का नाम है। रूथ बेनेडिक्ट ने कहा है ऐसा। थर्टी फोर है दोस्तों स्क्रीन पर, माता-पिता की शारीरिक एवं मानसिक विशेषताओं का संतानों में हस्तांतरण होना ही वंशानुक्रम है। James Drever. Thirty four is very important for next exam. जितने भी छात्रों के एग्जाम होने वाले हैं आगे चल के, थर्टी फोर रिपीट हो सकती है। माता-पिता की शारीरिक और मानसिक विशेषताओं का संतानों में हस्तांतरण होना ही वंशानुक्रम है। किसने कहा है? जेम्स ड्रेवर ने कहा है ऐसा। थर्टी फाइव, प्रकृति में प्रत्येक पीढ़ी का कार्य माता-पिता द्वारा संतानों में कुछ जैविकीय या मनोवैज्ञानिक विशेषताओं का हस्तांतरण करना है। इस प्रकार हस्तांतरित विशेषताओं की मिली-जुली गठरी को वंशानुक्रम के नाम से पुकारा जाता है। पी जिसबर्ट ने कहा है ऐसा। थ्योरी नंबर थर्टी सिक्स, सिद्धांत। प्रमुख मनोवैज्ञानिक हैं बाल विकास से संबंधित। दोस्तों उन सब की जो भी सिद्धांत हैं मैं अपने वीडियो में सारे कंप्लीट करवा दूंगा, तो आप लोग वीडियो पूरा देखें, पेशेंस बनाए रखें। थर्टी सिक्स, व्यक्ति को अपने माता-पिता से जो विशेषताएं प्राप्त होती हैं उसे वंशानुक्रम कहते हैं। एच ए पीटरसन ने कहा है ऐसा। व्यक्ति को अपने माता-पिता से, पूर्वजों से जो विशेषताएं प्राप्त होती हैं उसे ही वंशानुक्रम कहते हैं। थर्टी सेवन, वंशानुक्रम क्रमबद्ध पीढ़ियों के बीच उत्पत्ति संबंधी संबंध के लिए सुविधाजनक शब्द है। जे ए थॉम्पसन ने कहा है ऐसा। थर्टी एट, पितृकों का अलावा व्यक्ति को प्रभावित करने वाली वस्तु वातावरण है। बोरिंग लैंगफील्ड बेल्ड ने कहा है ऐसा। थर्टी नाइन, वातावरण में वे सब बाह्य तत्व आ जाते हैं जिन्होंने व्यक्ति को जीवन आरंभ करते समय से प्रभावित किया है। वुडवर्थ ने कहा है ऐसा। थर्टी नाइन, वातावरण में वे सब बाह्य तत्व आ जाते हैं जिन्होंने व्यक्ति को जीवन, जीवन आरंभ करने के समय से प्रभावित किया है। वुडवर्थ ने कहा है ऐसा। आपका सिद्धांत नंबर फोर्टी, वातावरण शब्द का प्रयोग उन सब बाह्य शक्तियों, प्रभावों और दशाओं का सामूहिक रूप से वर्णन करने के लिए किया जाता है जो जीवित प्राणियों के जीवन, स्वभाव, व्यवहार, बुद्धि, विकास और परिपक्वता पर प्रभाव डालते हैं। किसने कहा है? डगलस व हॉलैंड के अनुसार। ठीक है दोस्तों, हम डिस्कस करेंगे फोर्टी वन। वातावरण वह बाहरी शक्ति है जो हमें प्रभावित करती है। किसने कहा है? रॉस ने कहा है। ठीक है, नोट जरूर कर लें, फोर्टी वन बहुत ही इंपॉर्टेंट है दोस्तों, रिपीट हो सकती है एग्जाम में। वातावरण वह बाहरी शक्ति है जो हमें प्रभावित करती है। किसने कहा है? रॉस ने कहा है। फोर्टी टू, वातावरण वह हर वस्तु है जो किसी अन्य वस्तु को घेरे हुए है और उस पर सीधे अपना प्रभाव डालती है। किसने कहा है? जिसबर्ट। फोर्टी टू, वातावरण वह हर वस्तु है जो किसी अन्य वस्तु को घेरे हुए है और उस पर सीधे अपना प्रभाव डालती है। किसने कहा है? जिसबर्ट ने कहा है ऐसा। फोर्टी थ्री, वातावरण वह हर वस्तु है जो व्यक्ति के पितृअंकों के अतिरिक्त प्रत्येक वस्तु को प्रभावित करता है। किसने कहा है? एनॉस्ट। थ्री देख रहे थे दोस्तों अभी, एनॉस्टी। ठीक है। फोर्टी फोर, स्वयं प्राणी उसके जीवन का ढांचा बीते हुए जीवन एवं अतीत पर्यावरण का फल है। पर्यावरण जीवन के प्रारंभ से यहाँ तक कि उत्पादक कोषों में भी निहित है। किसने कहा है? गैक आइवर एवं पेज के अनुसार। फोर्टी फाइव, मूल प्रवृत्ति कार्य करने का बिना सीखना सीखा हुआ स्वरूप है। वुडवर्थ कह रहे हैं बाल विकास होता क्या है? मूल वृत्ति मूल प्रवृत्ति कार्य करने का बिना सीखा हुआ स्वरूप है। वुडवर्थ।
फोर्टी सिक्स, मूल प्रवृत्ति व्यवहार का एक सुनिश्चित और सुव्यवस्थित प्रतिमान है जिसका आदि कारण जन्मजात होता है और जिस पर सीखने का बहुत कम या बिल्कुल प्रभाव नहीं पड़ता, मॉर्सेल ने कहा है ऐसा। फोर्टी सेवन, मूल प्रवृत्ति की परिभाषा साधारणतया इस प्रकार कार्य करने की शक्ति के रूप में की जाती है जिससे उद्देश्यों और कार्य करने की विधि को पहले से जाने बिना निश्चित उद्देश्यों की प्राप्ति होती है। जेम्स। फोर्टी सेवन, मूल प्रवृत्ति की परिभाषा साधारणतया इस प्रकार कार्य करने की शक्ति के रूप में की जाती है जिससे उद्देश्यों और कार्य करने की विधि को पहले से जाने बिना निश्चित उद्देश्यों की प्राप्ति होती है। जेम्स। फोर्टी एट, मूल प्रवृत्ति मूल प्रवृत्ति परंपरागत या जन्मजात मनोशारीरिक प्रवृत्ति है जो प्राणी को किसी विशेष वस्तु को देखने, उसके प्रति ध्यान देने, उसे देखकर एक विशेष प्रकार की संवेगात्मक उत्तेजना का अनुभव करने और उससे संबंधित एक विशेष ढंग से कार्य करने या ऐसा करने वाले प्रबल इच्छा का अनुभव करने के लिए बाध्य करती है। मैकडूगल। फोर्टी एट दोस्तों काफ़ी रिपीट होती है, अच्छे से सोचे समझें और माइंड में सेटअप बना लें। फोर्टी नाइन, संवेग व्यक्ति की उत्तेजित दशा है, वुडवर्थ ने कहा है दोस्तों, बहुत ही मोस्ट है। संवेग क्या है? व्यक्ति की उचित उत्तेजित दशा है। उत्तेजित बोले तो मोशन, एक्टिविटी, संवेग, ठीक है, संवेग समझ रहे हैं ना, संवेग होता है मोशन, ठीक है, और उत्तेजित बोले तो एक्टिविटी, काइनेटिक बोल भी सकते हैं, क्रियाशील दशा है, वुडवर्थ ने कहा है ऐसा। फिफ्टी है दोस्तों स्क्रीन पर, आप फिफ्टी थ्योरी देखें, फिफ्टी नंबर की संवेग गतिशील दोस्तों फिफ्टी हमारे पास थोड़ी क्लियर नहीं दिख रही है तो हम फिफ्टी क्लियर नहीं कर पाएंगे, यानी फोर्टी नाइन कंप्लीट हो चुकी हैं। दोस्तों मैं उम्मीद करता हूं कि आपको ये पसंद आया होगा आज का वीडियो। तो प्लीज़ दोस्तों अगर आपको अच्छा लगता है तो लाइक कर दें और दोस्तों ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करें, ठीक है। अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार वीडियो देखा है दोस्तों प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें, इसके बाद घंटी दबा दें जिससे कि जो भी हम लेटेस्ट वीडियो बनाएंगे उसका नोटिफिकेशन दोस्तों आपको मिल जाएगा। दोस्तों वीडियो ज़रूर शेयर करें, ठीक है, क्योंकि ये हमारा वीडियो शिक्षक भर्ती वर्ग दो में तो काम में आएगा ही आपके, ठीक है। वर्ग तीन और Ctet के एग्जाम में भी काफ़ी यूजफुल रहने वाला है दोस्तों, तो प्लीज़ वीडियो आप लोग पूरा देखा करें, ठीक है। आज के लिए इतना ही काफ़ी है दोस्तों, फिर मिलेंगे किसी नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, thank you.